हेलो एवरीवन, आज हम बात करने वाले हैं टाइप ऑफ इन्फार्क्ट्स की। तो टाइप ऑफ इन्फार्क्ट्स में दो ही टाइप होते हैं, रेड इन्फार्क्ट होता है और पेल इन्फार्क्ट होता है, ठीक है। तो रेड इन्फार्क्ट को हम हेमोरेजिक इन्फार्क्ट भी बोलते हैं और पेल इन्फार्क्ट को हम वाइट इन्फार्क्ट बोलते हैं, ठीक है। तो नाम से हमको कंफ्यूज नहीं होना है, बस ओवरऑल अगर हम देखें तो देखिए ये रेड इन्फार्क्ट जो होता है इसमें ब्लड सप्लाई ज़्यादा होती है, मतलब यहाँ पे इन्फार्क्शन भी होगा और ब्लड सप्लाई होगी, परफ्यूज़न यहाँ पे होता रहेगा, इस वजह से ये देखने में रेड होगा। और ये जो पेल होता है या वाइट होता है, यहाँ पे एक ही आर्टरी के जरिए ब्लड सप्लाई होती है, तो यहाँ पे अगर इन्फार्क्शन हुआ तो उसकी वजह से देखिए यहाँ पे जब एक ही आर्टरी से सप्लाई हो रही थी तो ब्लॉकेज हो गया, तो आगे जो है कोई ब्लड नहीं पहुँचेगा, उसी वजह से वाइट इन्फार्क्ट हमको देखने को मिलता है। तो ये हमने ओवरऑल बात कर ली। अब देखिए यहाँ पे क्या बताया गया, occurs in venous occlusion and tissue with multiple blood supply. तो ये बताया जा रहा है कि वेनस अक्लूजन में हमको देखने को मिलेगा। मान लो ये ब्लड सप्लाई हो रहा है और यहाँ पे देखिए वेनस अक्लूजन हो गया, तो इस एरिया में हमको रेड इन्फार्क्ट देखने को मिलेगा, ठीक है। और tissue with multiple blood supply, तो ऐसे टिश्यू जिसमें मल्टीपल ब्लड सप्लाई होती है, जैसे लीवर है और इसी तरीके से हमारा लंग्स है, तो इसमें देखिए पल्मोनरी ब्लड सप्लाई भी होती है और ब्रोंकियल ब्लड सप्लाई भी होती है। इसी तरीके से लीवर में भी पोर्टल ब्लड सप्लाई है और उसके बाद हिपैटिक ब्लड सप्लाई भी है। तो ऐसे ऑर्गन्स जहाँ पे मल्टीपल ब्लड सप्लाई होती है तो वहाँ पे हमको रेड इन्फार्क्शन देखने को मिलता है। क्यों? क्योंकि जब इन्फार्क्शन हुआ तो, तो एक तरफ से मान लो यहाँ से इन्फार्क्शन हो गया, तो जो दूसरी तरफ से यहाँ पे ब्लड सप्लाई थी, यहाँ से ब्लड हल्का हल्का यहाँ से आता रहेगा, तो यहाँ पे जो इन्फार्क्शन हुआ वो रेड इन्फार्क्शन हमको देखने को मिलेगा यहाँ पे ब्लड आने की वजह से। एंड विद रिपरफ्यूजन, और रिपरफ्यूजन में भी हमको रेड इन्फार्क्ट देखने को मिलता है। अब ये रिपरफ्यूजन में हमको रेड इन्फार्क्ट क्यों देखने को मिलता है? तो देखिए reperfusion injury is due to damage by free radicals. तो ये जो रिपरफ्यूजन इंजरी हो रही है ना, ये फ्री रेडिकल के डैमेज की वजह से हो रही है। फ्री रेडिकल डैमेज इंजरी क्या होती है आगे हम बात करेंगे, ठीक है। तो फ्री रेडिकल डैमेज की वजह से रिपरफ्यूजन इंजरी देखने को मिलती है। और रिपरफ्यूजन इंजरी का एग्जांपल हम देख लेते हैं आफ्टर एंजियोप्लास्टी। तो आफ्टर एंजियोप्लास्टी हमको यहाँ पे रेड इन्फार्क्शन देखने को मिलेगा, ठीक है, एंजियोप्लास्टी के बाद। तो ये हमारा हो गया रेड इन्फार्क्ट, जिसको हम हेमोरेजिक इन्फार्क्ट भी बोलते हैं। और पेल इन्फार्क्ट बहुत आसान है, जिसको हम वाइट इन्फार्क्ट भी बोलते हैं। अकर्स इन सॉलिड ऑर्गन्स, तो सॉलिड ऑर्गन्स में होता है। और ये अगर हम बात करें तो ये लूज टिश्यू में होता है, ठीक है, ये सॉलिड में होता है, ये लूज में होता है। With a single end arterial blood supply, तो ये सिंगल जहाँ पे सप्लाई होगी या एंड आर्टेरियल ब्लड सप्लाई यानी उसमें होता है, जैसे हार्ट और किडनी, तो हार्ट और किडनी में देखने को मिलता है। और इसमें एक चीज़ और क्या फीचर होता है इसका कि इसकी मार्जिन जो होती है ना, ये वेल डिफाइंड मार्जिन होती है और इसकी मार्जिन वेल डिफाइंड नहीं होती है, ठीक है। तो हमने यहाँ पे रेड इन्फार्क्ट और वाइट इन्फार्क्ट दोनों देख लिया। तो देखिए रेड इन्फार्क्ट की मेन चीज़ क्या है कि यहाँ पे डुअल ब्लड सप्लाई होगी, उस वजह से यहाँ पे रेड इन्फार्क्शन देखने को मिलेगा, यानी इन्फार्क्शन के बाद भी ब्लड यहाँ पे आता रहेगा तो हमको रेड अपीयरेंस देखने को मिलेगा। और पेल में यहाँ पे सिंगल आर्टेरियल सप्लाई होती है, इस वजह से जब यहाँ पे इन्फेक्शन होगा तो यहाँ पे ब्लड सप्लाई बिल्कुल रुक जाएगी और ये एरिया पूरा पेल देखने को मिलेगा। तो इन्फेक्शन वाला एरिया पेल हुआ, इसी वजह से इसको हम पेल इन्फार्क्ट बोलते हैं, ठीक है।